में इस देश में कल्चर और त्यौहार भी होते हैं। मैं अपनी पार्टी की तरफ से, अपनी तरफ से, राहुल जी की तरफ से, प्रियंका जी की तरफ से और आपके चैनल को और समस्त देश विदेशवासियों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामना दे रहा हूं और अनुरोध करता हूं कि देश के इस माहौल में भारत उन्नति
भारत की बहनें पूछ रही हैं कि उनकी बड़ी बहन प्रियंका वाड्रा चुप क्यों
सवाल का जवाब
की तरफ बढ़ती जाए।
है? रक्षाबंधन पे ही बता दीजिए, आप क्यों बोलती बंद हो गई?
सवाल का जवाब
नहीं, मैं अब बता रहा हूं, हम बिल्कुल चुप नहीं है।
40 सेकंड दिए थे, बोलो।
हमारे ट्वीट्स देख लीजिए, जहां कहीं भी महिलाओं के साथ अत्याचार होगा Congress पार्टी डटकर विरोध करती है, निंदा करती है और दोषियों को कड़ी सजा दिलाने की और फांसी देने की मांग करती है।
ट्वीट पे देश जीतोगे। अजय जी फिर मैं बोल दूंगा तो भाटी जी मुझे बोलेंगे आपने ऐसा कह दिया। शर्म आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए भाटी जी? अब इनको Ajay Verma को कह रहे हैं ट्वीट कर दिया, ट्वीट कर दिया तो फिर जनता भी ट्वीट पे ही वोट देगी, जनता भी ट्वीट पे ही वोट देगी।
हम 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 लोग हम लोग बलात्कारियों को समर्थन नहीं करते, हम लोग बलात्कारियों को माला नहीं पहनाते, नहीं, हम लोग बलात्कारियों को समर्थन नहीं करते।
Ajay ji thank you, thank you, मेरे को आपका जवाब मिल गया, thank you.
आपको याद
Relax relax relax, back on topic. Rakesh Tripathi ji, जनता को जवाब मिल गया आपको, आपने ट्वीट करके सतीश के सिंह जी आपको सेटिस्फैक्शन हो गया। Congress कह रही है हमने ट्वीट कर दिया था, ट्वीट इज इनफ. जो बंगाल में इतनी हैवानियत का इंसिडेंट हुआ, ट्वीट is enough.
नहीं नहीं, मैं तो आपके Channel पर पहले ही बोल चुका हूं कि Bhajpa Bhajpa वालों से
हाँ, ट्वीट is enough,
नहीं, नहीं, रास्ता भूल गए बंगाल का।
पूछिए ना कि केंद्र सरकार क्या कर रही है बंगाल के मामले में।
ठीक, हाँ बिल्कुल, सबसे पॉइंट टेकन, पॉइंट टेकन,
अब तक तो कुछ नहीं किया है। और राहुल गांधी जी, राहुल गांधी जी ने विरोध में ट्वीट किया कि वहां कवर अप का है, लेकिन, लेकिन ओला उबर में घूम रहे हैं, उसी को लेके कलकत्ता जाते तो मैं ज्यादा स्वागत करता।
हाँ पॉइंट टेकन। राकेश त्रिपाठी जी आप कुछ कहना चाह रहे थे उस समय। Rakesh ji back on graphics. Rakesh ji
देखिए, आपने, आपने चूंकि 5 नंबर और 7 नंबर कोठी का जिक्र किया तो मुझे याद आ गया कि ये 6 नंबर के बीच में एक जो कोठी है ना, इस 6 नंबर की कोठी को लेकर के भी एक अपशकुन माना जाता था कि जो मंत्री उसमें निवास करता है वो मंत्री की कुर्सी चली जाती है।
हाँ।
ठीक वैसे ही जैसे नोएडा को लेकर के अपशकुन माना जाता था कि जो मुख्यमंत्री नोएडा चला जाता है उसकी कुर्सी चली जाती है। तो अब नोएडा भी मुख्यमंत्री जी बारंबार कई बार गए लेकिन उनकी कुर्सी भी नहीं गई, और 6 नंबर की कोठी में नंदगोपाल गुप्ता नंदी जी भी हैं, उनकी भी कुर्सी सही सलामत है। तो हमने इस तरह के कई अंधविश्वास को तोड़े हैं और इसीलिए आज ये योगी का मॉडल ना देश भर में और दुनिया भर में चर्चा का विषय है। याद करिए कोरोना का वो कालखंड, इस कोरोना के कालखंड में इतनी बड़ी आबादी उत्तर प्रदेश की, और इसमें सच है, कोई दो राय नहीं है कि हमारे पास मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पिछली सरकारों के समय में बहुत खराब था, लेकिन उतने खराब मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ भी उत्तर प्रदेश की Yogi Adityanath सरकार के इच्छा शक्ति के कारण हम कोविड की इस त्रासदी से, इस महामारी से डट करके मुकाबला किया, हमने डट करके लड़ा। और इसके लिए ऑस्ट्रेलिया के सांसद तक इसकी तारीफ कर रहे थे कि हमारे पास भी अगर Yogi Adityanath जैसा नेता होता तो शायद हम भी अपने देश में बेहतर परफॉर्मेंस करते। मुझे लगता है कि कम से कम दलगत राजनीति से ऊपर उठ करके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की कर्तव्य निष्ठा पर, उनके परिश्रम पर, उनकी ईमानदारी पर कम से कम आज सबको मिलकर के एक स्वर में उसकी तारीफ कर सकते हैं, चाहे तो राजकुमार भाटी जी भी कर सकते हैं। निर्णय लेने को लेकर के जितना अडिग रहते हैं मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी, जितना परिश्रमी है, विषयों की जितनी समझ है उनको, मुझे लगता है इन सारी बातों के कारण आज विपक्ष हताश है, इसलिए प्रयास करता है कि कैसे पार्टी के भीतर अंदरूनी झगड़ा स्थापित करने का प्रयास करे, लेकिन पार्टी पूरी तरह से चट्टान की तरह एकजुट है और कमल का फूल हराएगा फिर आपको। और मैं राजकुमार भाटी जी को इतना आग्रह करूंगा, 2014 में 5 सीटें केवल जीते थे 80 में से आप, और 2019 में केवल 3 सीटें जीत करके आए थे परिवार परिवार की, उसके बाद भी भारतीय जनता पार्टी ने कभी इतना मुगालता नहीं रखा, कभी इतना गुरूर नहीं रखा। हम तो 33 सीटें फिर भी जीत कर आए हैं, लेकिन आपको तो ऐसा लगता है सारा जहां आपने जीत लिया है, इतने मुगालते में आ गए हैं और कैसी कैसी झूठी बातें बोलने लगे हैं।
वो खुश है अपनी जीत पे राकेश जी, वो अपनी जीत पे खुश है, वो कॉन्फिडेंट है।
मैं कहने लगूं क्या कि akhilesh yadav जी को घर से आया, आज डिंपल जी ने खाना नहीं दिया था, आज ब्रेकफास्ट नहीं उनको दिया था, आप कह रहे हैं केशव जी को खड़ा रखा है।
देखिए वो कॉन्फिडेंट है। देखिए राकेश जी, देखिए राकेश जी, मैं आपका दुख समझ रहा हूं, मैं उनका एक्साइटमेंट समझ रहा हूं, लेकिन
ये झूठ बोलना बंद करिए भाई।
भी हारे हैं ना, एक सीट भी हारे हैं ना, अस्सी सीट हारने के बराबर है।
अभी भाटी जी, ओके भाटी जी, भाटी जी, आपने मेरे को एक बार 24 के इलेक्शन में बोला था 40 सीटें, मैंने उसको लाइटली लिया था और ये मैंने 10 बार बोला है ऑन एयर कि मैंने आपकी बात को लाइटली लिया था। आप 37 ले आए, मैं तब से लेता नहीं। तो ये 10 है, नाम बोल दूं एक बार और: करल, फूलपुर, मिल्कीपुर, सीसामाऊ, गाजियाबाद सदर, मीरापुर, खैर, मंझवा, कुंदरोकी और कटेहरी। कितनी आ रही हैं? रिकॉर्ड कर रहा है शर्मा।
इनमें से आठ या नौ जीतेंगे हम, आठ तो जीतेंगे हंड्रेड परसेंट।
अब बिल्कुल रुक के ही नहीं मान रहे आप तो।
भारतीय जनता पार्टी दो या एक तक सिमट जाएगी। लेकिन अभी राकेश त्रिपाठी जी कह रहे थे कृपया अपने तथ्य ठीक रखे करें। राकेश त्रिपाठी जी, आप बहुत प्रबुद्ध व्यक्ति गिने जाते हैं। हम 2019 में भी पांच ही जीते थे, आप कह रहे हैं तीन जीते थे।
खत्म।
दूसरी बात, आपने कोरोना काल का जिक्र किया। कोरोना काल में उत्तर प्रदेश में जो लोगों की दुर्गति हुई और लोग दुखी हुए, लोगों को दवाई नहीं मिल रही थी, इंजेक्शन नहीं मिल रहे थे, एम्बुलेंस नहीं मिल रही थी।
नहीं, बाई इलेक्शन में दो हार गए थे, नहीं बाई इलेक्शन में दो हार गए थे, आजमगढ़ और रामपुर हार गए थे।
सुन तो लें यार, सुन तो लें। कोरोना काल में जितनी दुर्गति उत्तर प्रदेश में लोगों की हुई, दुनिया में कहीं नहीं हुई। आपके एक आईएएस जो अस्पताल में बेंच पे लेटे लेटे उनकी डेथ हो गई थी। आपके एक मंत्री का बेटा जो पहले उस समय सांसद थे, बाद में मंत्री बनाए आपने केंद्र में, उनके बेटे को वो ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही थी, वो धरने पे बैठ गए थे। जब आप अपने सरकार के लोगों की मदद नहीं कर पा रहे थे, आप उसमें भी श्रेय लेना चाहते हैं। इतनी लफाजी और इतना पा, पाखंड और इतना झूठ कहाँ से कैसे सहन कर लेते हो? दुर, कोरोना काल तो एक काला धब्बा है बीजेपी सरकार के ऊपर।
नहीं, आप तो झूठ फैलाने में लगे थे,
जब लोगों को दवाइयों की
Okay
भाजपा वैक्सीन है, वैक्सीन मत
जरूरत थी
okay okay
लगाओ।
तब आप ताली
आप तो
okay okay
थाली
लोगों की जान से
okay, देखिए
बजवा रहे थे, आप
खिलवाड़ कर रहे थे राजकुमार भाटी जी,
टाइम कम है मेरे पास।
बियर जलवा रहे थे,
बाद में चुपचाप धीरे से जाकर के
नागर साहब, नागर
मोमबत्तियां जलवा रहे थे।
वैक्सीन लगवा आए थे।
साहब, नागर साहब, आपकी पार्टी क्या कह रही है? ये 10 इलेक्शन, मैं सिर्फ नंबर चाह रहा हूं क्योंकि अगली बार कब यूपी पे डिबेट करूंगा देखना होगा। लंदन से बता दीजिए कितनी सीटें हैं नागर साहब?
देखिए ऐश्वर्या, जिसको पूछो वो कहेगा हम दस में से नौ जीत रहे हैं या दस जीत रहे हैं।
तो भाटी जी ने कही है अभी,
दूसरों से पूछो वो कहेंगे दस में से नौ जीत रहे हैं, आठ जीत रहे हैं।
आप भी बता दो कुछ, एक आध तो बता ही दो।
तो इसका मतलब अठारह सीट तो जीती नहीं जा सकती, अठारह तो जीती नहीं जा सकती।
हाँ
हमें तो इतना पता है कि आरएलडी को दो सीट मिली थी, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिला था, और जितनी सीट हमें दस में से मिलेंगी हंड्रेड परसेंट उसका रिजल्ट मिलेगा।
जी,
और मुझे तो लगता है कि एनडीए कम से कम दस में से आठ सीट तो पक्का जीत करके जाएगा।
8 आप ला रहे हो, 8 वाला रहे हो। बीजेपी बताएगी क्या? क्या बीजेपी बताने जा रही है राकेश त्रिपाठी जी? 10 में से आप कितने में कॉन्फिडेंट हैं?
देखिए, हम तो हम बहुत मजबूती के साथ 10 की दसों सीटों को अपने पाले में लाने के लिए प्रयास करेंगे और हमें पूरा विश्वास है कि उत्तर प्रदेश में Yogi Adityanath जी की सरकार इतना अच्छा काम कर रही है, जनता मुहर लगाने का काम करेगी।
ग्राफिक्स बाय ओके,
samajwadi party को कोई सीट दे करके सीट खराब नहीं करना चाहेंगे। वहां जनप्रतिनिधि कोई ऐसा बनकर के आ जाए जो विकास कार्यों में रुचि न ले, ऐसा जनप्रतिनिधि कोई चुनना नहीं चाहेगा। ये काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है। ये संविधान और आरक्षण का जो झूठ फैलाया था ना आपने, ये झूठ पूरी तरह से धुल चुका है। जनता के बीच में सही पिक्चर सामने है और हमें पूरा विश्वास है कार्यकर्ताओं के परिश्रम से और उत्तर प्रदेश की और केंद्र की सरकार की उपलब्धियों के आधार पर हम इन 10 की दसों सीटों पर सकारात्मक परिणाम लेकर आएंगे।
वो जनता के ऊपर छोड़ देते हैं। अच्छा, आप, आप दस की दस कर रहे हैं, मेरे पास समय कम है, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन मैं जिस चीज से अंत कर रहा हूं आज शो को, दर्शकों, बंगाल में जो हुआ है आज रक्षाबंधन वाले दिन, जैसे मैंने शुरू में कहा, राखी वाले दिन भारत के हर भाई को खड़ा होना पड़ेगा और खासकर हमारे राजनेताओं को। आप किसी भी पार्टी में हो, ममता दीदी की पार्टी में ग्यारह महिला सांसद हैं, लेकिन सब चुप है, सब चुप है। akhilesh yadav, डिंपल यादव, Congress की पार्टी से पूछा, वो कह रहे हैं ट्वीट किया तो है, लड़की हूं लड़ सकती हूं, बोलने से कुछ नहीं होता। अब समय आ गया है, लड़ना होगा इन हैवानों के खिलाफ। और एटलीस्ट हमारे पॉलिटिकल क्लास को, चाहे वो जयंत चौधरी की पार्टी हो या फिर ओडिशा की बीजेपी, कोई भी हो, आप बड़े हो छोटे हो, बीजेपी हो आम आदमी पार्टी हो, सबको इस मुद्दे पे कम से कम एक साथ आना पड़ेगा। और दर्शकों, वो साथ तब आएंगे जब आप एक साथ होंगे। और आप एक साथ, आपको कोई भी पार्टी पसंद हो, कोई भी विचारधारा पसंद हो, लेकिन महिला, हमारे देश की बहनों के खिलाफ ऐसे हैवानियत वाले कृत्य जो लोग करते हैं, उनके खिलाफ जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। जैसे जीरो टॉलरेंस टुवर्ड्स करप्शन के ऊपर देश एक साथ आया था चौदह के इलेक्शन में, देश को एक साथ आना पड़ेगा। अभी सिर्फ स्टेट में नहीं, सिर्फ बंगाल में नहीं, पूरे देश में zero tolerance on crime against women, महिलाओं के खिलाफ हो रहे ऐसे हैवान वाले जो ये कृत्य है उनके खिलाफ पूरे देश को एक साथ आना पड़ेगा। ये चुप रहने से, पॉलिटिकली करेक्ट हो जाने से, सिर्फ बोल देने से, लड़की हूं लड़ सकती हूं, कुछ होगा नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। Thank you very much.